मिस्को मुन्यों को वाकी लगा कि वो औरत उनकी माँ है मिस्को की माँ एक राइटर थी, डोह हुई जे जस दिन उन्होंने अपने फिक्शन सीरीज की आखरी बुक लिखी, उसी दिन से वो गायब हो गई पांच साल तक ना मिलने पर पुलिस ने उन्हें मरा हुआ मान लिया हमेशा की तरह देर कर दी कुछ लोगों को लगता है कि वो जिन्दा है, पहले तो बहुत अफ़ाएं पहली हुई थी क्या आप इस बारे में कुछ जानते हैं सर? अगर वो वाकई जिन्दा होती, तो क्या अपने चाहने वालों को बीस साल इंतजार करवाती ये जानने के लिए कि विच आफ दा वेस्ट के बाद क्या होता है? मेरे बुरे सबनों में हमेशा माम ही आती है मिसको को उस दिन सद्मा लगा होगा, उसे अपनी मा की याद आती होगी इसी लिए उसने किसी और को अपनी मा समझ लिया होगा शायद वो उन्हें याद ना करती हो, शायद उनसे डरती हो मेरे बीवी, वो बहुत ही अकलमंद और सुन्दर थी बेटी से वो बहुत प्यार करती थी, जरूरत से ज्यादा वो हर रात उसे लोरी गा कर सुलाती थी क्या पता था, कि एक दिन वो खुद हम सब से बहुत दूर चली जाएगी क्या हुआ, क्या हुआ, उसकी क्लास बंद हो गई, इसलिए तुम दुखी हो नहीं वैसे कई पेशेंट्स बंद हो